ये कहानी है एक बूढ़ी औरत की जिसको ईस्टर्न यूरोप की काफ़ी सारी फेरी टेल्स में मेंशन किया जाता है। बोला जाता है ये बूढ़ी औरत इंतज़ार करती है उन लोगों का जो या तो भटक गए हैं या फिर कुछ ढूंढ रहे हैं। इस बूढ़ी औरत को अलग अलग नामों से जाना जाता है। कोई इसको बोलता है वुल्फ वुमेन, कोई बोलता है द गैदरर, कोई इसको बोलता है बोन वुमेन, कोई इसको बोलता है la loba. La loba का बस एक ही काम है, वो है हड्डियाँ इकट्ठा करना। ये अलग अलग जानवरों की हड्डियाँ इकट्ठी करती है, बट इसकी स्पेशलिटी है वुल्फ्स की हड्डियाँ। ये अलग अलग जगहों पे जाती है, कभी डेजर्ट में, कभी माउंटेन्स में। वहाँ पे मिट्टी को खोदती है, हड्डियाँ निकालती है और वापस से अपनी केव में ले जाती है। केव में जाके ये हड्डियों को कुछ इस तरीके से सजाती है कि एक ढांचा बन जाए वुल्फ का। जब ये उस ढांचे में आखिरी हड्डी लगा देती है, ढांचे के साइड में जाके बैठ जाती है और सोचती है मुझे कौन सा गाना गाना है। जब ये गाना सोच लेती है, एकदम से गाना शुरू कर देती है। जैसे जैसे ये गाती है, जो वुल्फ का ढांचा होता है उस पर फ्लैश आना शुरू हो जाता है। ये और तेज़ गाती है तो क्या होता है, एकदम से जो वुल्फ होती है वो ब्रीद करने लग जाती है। ये गाना और तेज़ कर देती है, इतना तेज़ कि माउंटेन हिलने लगते हैं, डेजर्ट हिलने लगती है। एकदम से वुल्फ आंख खोलती है और भाग जाती है केव में से। इतनी तेज़ भागती है कि जैसे ही उस पर जो मून की लाइट पड़ती है, ये जो वुल्फ होती है एकदम से चेंज हो जाती है लाफिंग वुमन में। ये कहानी है la loba की। सो, अब बात करते हैं इस कहानी से हमने सीखा क्या। हर कहानी की तरह la loba की कहानी भी हमसे मेटाफर्स में बात करती है। जैसे इस कहानी में हमने la loba की बात की, you know la loba इसमें कौन है? la loba हो आप, la loba हूँ मैं, la loba है आपकी मदर, आपकी दादी, आपकी नानी। हम सब में एक old woman है जिसको हम एक्सेस कर सकते हैं और अपने आप को हील कर सकते हैं, होल बना सकते हैं। इसको कुछ इस तरीके से समझो जैसे आपने देखा होगा काफ़ी कई यंग लड़कियां होती हैं, जैसे ही छोटे बच्चों को देखती हैं एकदम से उन पे बहुत प्यार आ जाता है, उन्हें उनकी केयर करने लग जाती है, नर्चर करने लग जाती है। ऑल्दो वो कभी माँ नहीं बनी होती, बट एक्चुअल में वो अपने अंदर की जो माँ होती है ना उसको एक्सेस कर पाती हैं। इसको हम यूंगियन साइकोलॉजी में आर्किटाइप भी बोल सकते हैं, जो कि हमारे कलेक्टिव अनकॉन्शियस का पार्ट है। सो, हम सबके अंदर एक old woman है जिसको हम एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कहानी में बोला गया है, ये जो la loba है, जो old woman है, ये हड्डियाँ इकट्ठी करती है। ऐसे हम सब के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमने लाइफ के रास्ते में ना पीछे छोड़ दी हैं, कुछ हड्डियाँ छोड़ दी हैं।
हड्डियाँ यहाँ पे रिप्रेजेंट करती हैं कि ऐसा कुछ हमारी साइकी का पार्ट जो इनडिस्ट्रक्टेबल है बट हम उसको पीछे भूल आए हैं, वो अब हमारी बॉडी का पार्ट नहीं है, वो अलग है, हम उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं, लाइफ में हम आगे आ गए हैं बट वो हड्डियाँ पीछे रह गई हैं। इस तरीके से इसको समझो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं अपना बताती हूँ यहाँ पे, जैसे लाइफ में मैं जब मैं काम कर रही होती थी, जब मैं बॉडी बिल्डिंग कर रही होती थी, उस टाइम पे मैंने फेमिनिनिटी को बिल्कुल कहीं छोड़ दिया था। मुझे नहीं पता था कि उस टाइम पे कि फेमिनिनिटी भी कुछ चीज़ है या मैं उसको साइड में छोड़ दिया है, मैं अपनी धुन में मस्त थी। बट एक्चुअल में क्या हुआ, वो एक हड्डी बन के पीछे छूट गई। वापस से जब मैंने अपने आप को होल बनाया तो मैंने वापस से अपने अंदर खोदा, डिगिंग जैसे बोलती है ना la loba डिगिंग करती है, ऐसे मैंने मेडिटेट किया, मैं सेल्फ अवेयर हुई, अपने आप को जाना, थोड़ा अकेला टाइम स्पेंड किया, तो मुझे समझ आया कि मैंने अपनी फेमिनिनिटी को तो पीछे ही छोड़ दिया है। वो फेमिनिनिटी की जो हड्डियाँ मैंने पीछे छोड़ दी थी ना, वापस से मैंने अपने अंदर डाली, उनके ऊपर गाना गाया। गाना गाने का मतलब है ट्रुथ बोला उनके ऊपर कि ये मेरे को इंटीग्रेट करनी है, अपनी सोल वॉइस डाली उसमें, और फिर अपनी जो पूरी पर्सनालिटी है उसको होल बनाया, अपने आप को होल बनाया। ये चीज़ हमें बताती है la loba की स्टोरी। बहुत सारी बार हम लाइफ में कुछ हड्डियाँ पीछे छोड़ देते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम इंटीग्रेट कर सकते हैं अपने अंदर। सो, आपकी हड्डियाँ कुछ अलग हो सकती हैं, मेरी थी फेमिनिनिटी, आपकी हड्डी कुछ भी हो सकती है। कोई ऐसी हॉबी जो आप पहले करते थे पर अब नहीं करते, कोई ऐसी चीज़ जो आपको खुशी देती थी पर अब आप नहीं करते, उसके लिए टाइम नहीं होता, कुछ ऐसी क्वालिटी जो आप चाहते हो आपके अंदर हो। आप लोगों के सामने फॉर एग्जाम्पल कुछ चीज़ नहीं रख पाते, आप अपना ओपिनियन नहीं रख पाते, हर चीज़ में हाँ में हाँ कर देते हो। सो, वो वाली जो हड्डी है ना जो असर्टिव है, उसको अपनी पर्सनैलिटी में डालो, अपने आप को होल बनाओ, अपने आप को हील करो। जब अपने आप से ट्रुथ बोलोगे, मेडिटेट करोगे, सेल्फ अवेयर होगे, जो अंदर की बूढ़ी औरत है ना, वो उस चीज़ को इंटीग्रेट कर देगी तुम्हारी पर्सनैलिटी में। ये जो साइकी में जो चीज़ें कई पीछे छुपी हुई है ना, तो उन हड्डियों को हमें इंटीग्रेट करना है। ये स्टोरी हमें बताती है कि हमें हील कैसे होना है, अपने आप को होल कैसे बनाना है, पीछे जो चीज़ें हम छोड़ आए हैं जो हमारे लिए ज़रूरी हैं ताकि हम you know ढंग से जी पाएँ, अपने आप को हील कर पाएँ, अवेयर हो पाएँ, उन चीज़ों को वापस से अपने अंदर डालना। सोचो वो क्या चीज़ें हैं जो तुम पीछे छोड़ा छोड़ आए हो। और जैसे la loba डिग करती है ना, अपने अंदर डिग करना सीखो, अपने अंदर कैसे जाते हैं, इंट्रोस्पेक्ट करके, मेडिटेट करके, सेल्फ अवेयर होके। सो ये चीज़ें करो, अपनी हड्डियों पे ध्यान दो, कौन सी छोड़ा हुआ हूँ, क्या इंटीग्रेट करना है, क्या मुझे चाहिए ताकि मैं हील हो पाऊँ, उस चीज़ को समझो और अपने आप को होल बनाओ।